दोस्तों नमस्कार, मैं शील खन्ना etechnicaljigyasa से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसे कि हम देखते हैं कि आजकल जब हम अपना पीसी या laptop यूज़ करते हैं और वो धीरे धीरे चलते चलते हमारा laptop या कंप्यूटर स्लो होना शुरू हो जाता है, क्योंकि उसका रीज़न ये होता है कि जब भी हम laptop के अंदर अपने कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं, कोई एप्लीकेशन रन करते हैं, तो अपने साथ वो कुछ temporary files को छोड़ देता है। और उसके अलावा कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो कि स्टार्टअप के अंदर यूज़ होते हैं, चाहे उसको हम यूज़ कर रहे हैं चाहे नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसको बैकग्राउंड में laptop या कंप्यूटर उसको यूज़ करता रहता है। तो दोस्तों कुछ टेक्निक्स हैं जिसके मदद से हम अपने laptop को फास्ट बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने अपना laptop खरीदा और उसके बाद वो स्लो हो गया और स्लो होने के बाद आप कहेंगे कि मेरे को नया laptop चाहिए। तो आज मैं आपको कुछ यूटिलिटीज़ बताता हूँ जिसकी हेल्प से आप अपने laptop को फास्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले टेक्निक देखते हैं जिससे हमारे laptop के अंदर जो अननेसेसरी सॉफ्टवेयर होते हैं वो हमने एक बार इंस्टॉल किया और इंस्टॉल करने के बाद उसका हमारे को यूज़ नहीं होता और वो पड़ा रहता है, और आपको जितने भी ऐसे सॉफ्टवेयर हैं वो आप उसको वहाँ से हटा सकते हैं। तो इससे आपका जो सिस्टम है वो फास्ट हो सकता है। तो उसको हम कैसे देखेंगे, आप अपने स्क्रीन पर जाइए, यहाँ पर आप प्रेस करिए कंट्रोल पैनल, या आप देखेंगे कंट्रोल पैनल आ जाएगा, इसको आप प्रेस करिए। यहाँ पर आप देखेंगे प्रोग्राम एंड फीचर्स, इसको आप प्रेस करिए। ये आपके पास जितने भी आपके laptop में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है उन सब की आपके पास लिस्ट आ जाएगी। और दोस्तों इसमें से जो सॉफ्टवेयर आप यूज नहीं कर रहे हैं उस सॉफ्टवेयर को आप यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अब ये आपको डिसाइड करना है कि इसमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि आपके लिए यूजलेस है, तो आप उसको यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। अब कैसे आप इसको अनइंस्टॉल करेंगे, जैसे सपोज हमारा ये वाला सॉफ्टवेयर है बिजनेस कार्ड मेकर, इसके ऊपर जाएंगे आप और इसके ऊपर जाके माउस का सेकंड बटन दबाएंगे, यहाँ आ जाएगा अनइंस्टॉल। इसको आप अनइंस्टॉल करिए, ये सॉफ्टवेयर आपका अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस सॉफ्टवेयर को यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे आप इसको यस करेंगे ये सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल हो जाएगा यहाँ से। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि जो आपके laptop के अंदर ऐसे सॉफ्टवेयर पड़े हैं जिनका कोई यूज नहीं है वो आप यहाँ से इसको हटा सकते हैं और इससे आपकी स्पीड के ऊपर भी फर्क पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों अब अगली ट्रिक को देखते हैं। दोस्तों अब ये जो इसकी सेकंड ट्रिक है उसके अंदर आपको क्या करना होगा, कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो कि आपने इंस्टॉल किया और इंस्टॉल करने के बाद उसका आपको यूज़ नहीं है ज़्यादा और वो कभी-कभी आप यूज़ में लेते हैं, लेकिन वो स्टार्टअप में चले जाते हैं। जैसे ही आप कंप्यूटर को खोलते हैं, स्टार्टअप के अंदर ही वो सॉफ्टवेयर बैकग्राउंड में चलते रहते हैं, तो आपको उनको भी डिसेबल करना है। अभी इस समय वो एनेबल होंगे तो आपको वो डिसेबल करना है। दोस्तों ये जो टास्क बार है, यहाँ पर आप इसको माउस का सेकंड बटन दबाएंगे, यहाँ पे आप टास्क मैनेजर को खोल सकते हैं। इस तरह से टास्क मैनेजर खुल जाएगा। और इसका मैं एक तरीका और बताता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एस्केप को इकट्ठा दबाएंगे तो भी ये टास्क मैनेजर खुल जाएगा। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे विंडो में लिखते हैं टास्क मैनेजर, तो या यहाँ से भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो ये तीन तरीके हैं टास्क मैनेजर को खोलने के लिए। अब दोस्तों ये आपके सामने टास्क मैनेजर खुल के आ गया। अब आप देखेंगे इसके अंदर ऊपर आपको नजर आ रहा है process, performance, app history, startup, user. इसमें से आपने स्टार्टअप पे जाना है। जैसे ही आप स्टार्टअप पे जाएंगे आपके सामने ये वो वाली ऐप्स आ जाएंगी या वो सॉफ्टवेयर आ जाएंगे जो आपके स्टार्टअप के अंदर सॉफ्टवेयर रन होते हैं। तो इसमें से जो सॉफ्टवेयर आपको यूज में नहीं आ रहा उसको यहाँ से आप डिसेबल और एनेबल कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए जैसे ये रिड्यूस मेमोरी है, इसको आप यहाँ से एनेबल है, इसको आप यहाँ से ये डिसेबल कर सकते हैं। तो इस तरह से ये जो सॉफ्टवेयर आप डिसेबल कर देंगे ये आपके स्टार्टअप के अंदर नहीं चलेंगे और कंप्यूटर इसको इग्नोर कर देगा। तो दोस्तों इस यूटिलिटी से भी आप अपनी स्पीड लैपटॉप की इंक्रीज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम जो यूटिलिटी देख रहे हैं उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप दिस पीसी में जाएंगे कंप्यूटर के, यहाँ पे आप जिस ड्राइव को क्लीन करना है उस ड्राइव को सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने सी ड्राइव को सेलेक्ट कर लिया। अब आप सी ड्राइव पे क्या करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज में जाएंगे, यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टीज को खोल लीजिए और इसके प्रॉपर्टीज को जैसे आप खोलेंगे नीचे आप देखेंगे Disk Cleanup या मेनू आ रहा है नीचे, इसको आप प्रेस कर दीजिए। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे आपके सामने मेनू खुल के आएगा और आप यहाँ देख रहे हैं फाइल्स टू डिलीट। इसके अंदर जिस बॉक्स पे आप टिक करेंगे वो वाला बॉक्स जो है वो एक्टिव हो जाएगा। ये देखिए, अब इसमें जैसे temporary files हैं, इसको आप क्लिक कर दीजिए, रिसाइकिल बिन को क्लिक कर दीजिए, जिसको भी आप डिलीट करना चाहते हैं इसको आप क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ से आप इसको क्लीन कर सकते हैं, क्लीन अप सिस्टम फाइल्स, इसको आप क्लीन कर दीजिए। ये आपकी सारी फाइल्स देखिए क्लीन हो रही है, जो भी temporary files है वो सब क्लीन हो जाएंगे और इससे आपकी जो हार्ड डिस्क पे स्पेस है वो भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों इस यूटिलिटी को भी आप यूज कर सकते हैं। अब ये फाइल्स डिलीट हो रही हैं, जो अभी हमने क्लीन करी है वो सारी फाइल्स इसके अंदर से अब डिलीट हो रही हैं। ये देखिए, अब जैसे हमने ये सी ड्राइव में किया है ऐसा आप ये डी ड्राइव में भी कर सकते हैं।
चलिए दोस्तों अगली यूटिलिटी को देखते हैं। दोस्तों जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि जो हमारा कंप्यूटर के अंदर टास्क मैनेजर होता है वो एक ऐसा टूल है जिसको आप यूज कर सकते हैं जब भी आपका कंप्यूटर कभी स्लो चल रहा हो या आपको कोई प्रॉब्लम कर रहा हो, तो आप टास्क मैनेजर में जाके, जैसे कि मैंने आपको बताया था, आप टास्क बार के अंदर आप टास्क मैनेजर पे जा सकते हैं और कंट्रोल शिफ्ट एस्केप की को दबाकर भी आप टास्क मैनेजर में जा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं आपके सामने ये सारे सॉफ्टवेयर जो आपके कंप्यूटर में इस समय रन कर रहे हैं उन सब की डिटेल आ रही है। इसमें आप देख रहे हैं कि जैसे ये हमारा गूगल क्रोम है, इसमें 20% सी पी यू यूज हो रहा है, इतनी मेमोरी यूज हो रही है, सब कुछ सामने आ रहा है। अब आप ये चाहते हैं कि जो ऐसे सॉफ्टवेयर जिनका आप यूज नहीं कर रहे हैं आप उसको यहाँ से हटा सकते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ कि जैसे जो भी सॉफ्टवेयर आपको इसमें से हटाना है उसको आप एंड टास्क कर सकते हैं, मतलब उसका जो टास्क है वो आप खत्म कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप जैसे सपोज ये नोटपैड है, नोटपैड पे आप जाएंगे, यहाँ पे आके आप इसके ऊपर माउस का सेकंड बटन दबाइए और सेकंड बटन दबाने के बाद आपके पास ये एंड टास्क आ जाएगा। इसको आप क्लिक कर दीजिए, यहाँ से देखिए नोटपैड जो है वो हट गया। तो वो जो मेमोरी या जो भी सिस्टम यूज कर रहा था वो उसने यूज करना बंद कर दिया है। तो इस तरह से आप टास्क मैनेजर में जाके जो भी ऐसे सॉफ्टवेयर चल रहे हैं उसको आप यहाँ से एंड कर सकते हैं। तो ये यूटिलिटी भी आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर असर करेगी और इससे आपका लैपटॉप कंप्यूटर फास्ट हो जाएगा। चलिए अब अगली यूटिलिटी को देखते हैं। दोस्तों विंडो के अंदर हमारे पास कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं जो कि डिफॉल्ट ऑन होते हैं, लेकिन हम उसमें से ज़्यादातर फीचर्स का यूज़ नहीं करते हैं। जो फीचर्स आप इसमें यूज़ नहीं कर रहे हैं उसको आप ऑफ कर सकते हैं, अदरवाइज जब वो ऑन रहेंगे तो वो आपके कंप्यूटर को, आपके विंडो को स्लो करेंगे, उसकी स्पीड को स्लो करेंगे। तो ऐसे फीचर्स जो आप कभी भी यूज़ नहीं करते हैं उसको आप विंडो में जाके ऑफ कर सकते हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पे प्रोग्राम्स एंड फीचर्स मिलेगा आपको, इसको आप क्लिक कर दीजिए और इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा टर्न विंडो फीचर ऑन और ऑफ, इसको आप प्रेस करिए। इसको प्रेस करने के बाद आपके सामने एक ये स्क्रीन आ जाएगी। इसमें दोस्तों जिस फीचर को आपको ऑफ करना है उसके आगे टिक लगा दीजिए, वो वाला फीचर ऑफ हो जाएगा। और जिसको आप ऑन करना चाहते हैं उसके आगे से जैसे ये है इसको टिक हटा दीजिए, ये ऑन हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप अपने काम के हिसाब से, अपने कंप्यूटर के हिसाब से इस पे से चेक बॉक्स को क्लिक या अनक्लिक कर सकते हैं। इसमें आपको जिस फीचर को नहीं चाहिए उसको आप क्लिक कर दीजिए, वो आपका फीचर विंडो में से ऑफ हो जाएगा। तो इस यूटिलिटी के थ्रू भी आप अपने सिस्टम की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं।
दोस्तों, जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर चलाते हैं, कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं, तो उसके एग्जीक्यूशन के अंदर कुछ temporary files जनरेट हो जाती हैं जो कि कंप्यूटर के अंदर स्टोर हो जाती हैं। और जब हम उस सॉफ्टवेयर को बंद कर देते हैं लेकिन वो फाइल्स उसके अंदर टेम्परेरी फोल्डर के अंदर रहती हैं, तो उस temporary files को भी हमें डिलीट करना होता है। तो हम कैसे डिलीट करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको विंडो की और आर को प्रेस करना पड़ेगा। आपके सामने ये स्क्रीन खुलकर आ जाएगी। तो यहाँ पर आप लिखेंगे टेम्प, इसको टेम्प लिख के आप ओके कर दीजिए और जैसे इसको आप ओके करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। अभी आप देख रहे हैं कि मेरे इस कंप्यूटर के अंदर सिर्फ चार फाइल्स हैं, क्योंकि मैं इसको साथ के साथ डिलीट करता रहता हूँ। लेकिन जब आप अपने कंप्यूटर को देखेंगे तो ये फाइल्स आपको सैकड़ों में मिलेंगी, 200, 300, 400, जिस तरह से आप कंप्यूटर यूज कर रहे हैं उस हिसाब से आपको ये फाइल्स मिलेंगी। तो आपको सिंपली क्या करना है, इनको कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लीजिए और इसको डिलीट कर दीजिए। और जैसे ही इसको डिलीट करेंगे, जो फाइल आपकी अभी यूज हो रही होगी उसको छोड़कर बाकी सारी फाइलें इसमें से डिलीट हो जाएंगी। तो इस तरह से आप ये टेम्प फोल्डर के अंदर इसको डिलीट कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों इसी के अंदर ही मैं आपको दूसरी कमांड बताता हूँ। अभी आपने टेम्प किया था और इसी के अंदर ही विंडो are को आप प्रेस करके परसेंटेज टेम्प कर दीजिए। टेम्प के आगे भी परसेंटेज और टेम्प के पीछे भी परसेंटेज। इस तरह से दोस्तों परसेंटेज टेम्प परसेंटेज, इसको करने के बाद आप इसको ओके कर दीजिए। और इस तरह से आप देखेंगे ये कंप्यूटर की मेरी जंक फाइल आ गई है जो इस समय 59 के करीब है, ये आप देख रहे हैं। इनको आप कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करिए और इसको डिलीट कर दीजिए। और जैसे भी इसको आप डिलीट करेंगे, इसमें से जो temporary files है वो वो वाली डिलीट होंगी जो इस समय कंप्यूटर यूज नहीं कर रहा है। तो जो कंप्यूटर फाइल यूज कर रहा है वो इसको डिलीट नहीं करेगा। तो इस तरह से भी आप ये फाइलें डिलीट कर सकते हैं। इसके दोस्तों इसी तरह से आप prefetch कमांड भी यूज कर सकते हैं, जो कि विंडो में डायरेक्टरी होती है prefetch, उसमें से जो temporary files होती हैं वो इससे डिलीट हो जाएंगी। इसके लिए आपको विंडो की प्लस are को दबाना पड़ेगा, रन कमांड आ जाएगी और यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा prefetch. इसको ओके कर दीजिए और यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर दीजिए। आप देखेंगे कि यहाँ पर मेरे पास कितनी सारी 253 आइटम्स है जो कि temporary files है जिनका हमें कंप्यूटर में कोई जरूरत नहीं है। तो इनको सेलेक्ट करिए कंट्रोल ए करके और इसको डिलीट कर दीजिए। इसमें वो फाइल डिलीट नहीं होंगी जो इस समय कंप्यूटर यूज कर रहा है, बाकी सब फाइल इसमें से डिलीट हो जाएंगी। तो दोस्तों इस तरह से आप इसको भी prefetch कमांड को यूज कर सकते हैं। और ये यूज करने के बाद आप रिसाइकिल बिन में जाएंगे और यहाँ पे कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लीजिए। ये जितनी फाइल्स है इसको रिसाइकिल बिन में से खाली कर लीजिए, एम्प्टी कर लीजिए आप इसको। तो इस तरह से आपकी रिसाइकिल बिन भी खाली हो जाएगी। चलिए अब नेक्स्ट कमांड को देखते हैं। दोस्तों, हमारे कंप्यूटर के अंदर कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं, जैसे ही हमारा कंप्यूटर बूट होकर स्टार्ट होता है और कुछ ऐप हमारी बैकग्राउंड में चलती रहती हैं। ऐसी ऐप जो बैकग्राउंड में चल रही है वो हमारे सिस्टम की रिसोर्सेज को यूज करता है, मेमोरी यूज करता है, उसको आप हटा सकते हैं, उसको बैकग्राउंड में जाके ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, विंडो के स्टार्ट की पे जाइए, इसको प्रेस करिए, यहाँ पे ये सेटिंग आ जाएगा, सेटिंग के बटन पे जाएंगे और आप जैसे सेटिंग में जाएंगे आपको यहाँ प्राइवेसी नजर आएगा। प्राइवेसी को प्रेस करिए और यहाँ पे थोड़ी सी लेफ्ट विंडो में आप नीचे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे ये बैकग्राउंड ऐप नजर आएगा, इसको आप प्रेस कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं आपके सामने ये कुछ ऐप्स हैं जो कि ऑन और ऑफ हो रही हैं। इसमें से जिस ऐप को आप बैकग्राउंड में रन नहीं करना चाहते हैं उसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। जैसे आप ये देखिए, ये कॉर्टाना ऐप है, इसको मैं ऑन है, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ, ये बैकग्राउंड में चल रही है। उसके बाद डेल कस्टमर कनेक्ट, इसको भी मैं नहीं यूज करना चाहता। इस तरह से आप सेलेक्ट कर लेंगे। ड्रॉपबॉक्स प्रमोशन, ये भी मेरे को ऑफ करनी है, इसको भी मैंने ऑफ कर दिया। और इस तरह से फिल्म्स एंड टीवी, इसको भी मैंने ऑफ कर दिया। और ग्रूव म्यूजिक, इसको भी मैंने ऑफ कर दिया। ये सब मेरी बैकग्राउंड में चलती हैं, पीछे से मेमोरी को कंज्यूम करती रहती हैं। तो इस तरह से आपको जो भी समझ में आती है, आपको अपने लैपटॉप के हिसाब से, अपने काम के हिसाब से यहाँ पर जाकर इनको ऑफ कर सकते हैं। ये ऑफ करने के बाद बैकग्राउंड में ये ऐप आपकी डेटा कंज्यूम नहीं करेंगी, ना मेमोरी में स्पेस कंज्यूम करेंगी। तो इस यूटिलिटी के थ्रू भी आप अपने लैपटॉप की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों, कुछ फाइल्स ऐसी होती है जब हम लैपटॉप को यूज करते हैं वो हमारी जो सी ड्राइव होती है उसके अंदर टेम्परेरी फोल्डर में सेव होती रहती है। उसको आप किस तरह से इरेज कर सकते हैं, तो आपको क्या करना होगा, स्टार्ट बटन पे जाएंगे, यहाँ पे सेटिंग बटन को दबाइए और सेटिंग बटन को दबाने के बाद आप सिस्टम फोल्डर में जाएंगे, यहाँ पे आपको स्टोरेज मिलेगा, इस स्टोरेज को आप प्रेस करिए। जैसे आप इस स्टोरेज को प्रेस करेंगे आपके आपके सामने ये सी ड्राइव का पूरा डिस्प्ले आ जाएगा। इसमें आप देख रहे हैं कि एप्लीकेशन एंड फीचर्स कितना कितना स्पेस यूज कर रहा है, ये आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। इसमें नीचे आप देखेंगे कुछ temporary files हैं, जैसे 1.28 GB, और इसको भी आप temporary files के अंदर चेक कर सकते हैं। अगर आपको इसमें कुछ फाइल्स नजर नहीं आ रही हैं तो आप यहाँ आएंगे शो मोर कैटेगरीज, इसको आप प्रेस करिए, आपके सामने और कैटेगरी आ जाएगी। जितनी भी आपकी फाइल्स होंगी वो सब यहाँ पर डिस्प्ले करेगा। अब दोस्तों इसको आप कॉन्फ़िगर भी कर सकते हैं, जैसे ऊपर आप देख रहे हैं कॉन्फ़िगर स्टोरेज सेंस और रन इट नाउ, इसको आप प्रेस करिए। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारा ऑन है स्टोरेज सेंस के लिए। अब इसको आप किस तरह से कर सकते हैं, यहाँ पे आप प्रेस करिए एरो की को, इसमें आप इसको every day, every week, every month और ड्यूरिंग लो फ्री डिस्प्ले, तो इस तरह से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। तो एवरीडे पे आप इसको रख दीजिए। फिर temporary files, जो आपकी temporary files है उसको डिलीट करना है, वो आप कैसे करेंगे, इसमें आप इसको ये बता देंगे कि जो मेरी रिसाइकिल बिन में फाइल है वो एक दिन से ऊपर होनी चाहिए या चौदह दिन से या तीस दिन से या साठ दिन से, जो भी आप डिफाइन करेंगे उसको ये एक्टिव कर देगा। उसके बाद है कि delete files in my download folder. दोस्तों जब आप इंटरनेट से कुछ भी डाउनलोड करते हैं तो वो फाइल्स आपकी डाउनलोड फोल्डर में जाती हैं, लेकिन उसको आप शायद इरेज नहीं करना चाहेंगे क्योंकि डाउनलोड फाइल्स की आपको कभी भी जरूरत पड़ सकती है। तो इसके अंदर आप ये ऑप्शन दे सकते हैं अपने वर्क के हिसाब से कि आपको वो जो डाउनलोड फोल्डर में फाइल्स डिलीट करनी है उसको आप कभी भी डिलीट नहीं करना चाहते, एक दिन बाद करना चाहते हैं, चौदह दिन के बाद करना चाहते हैं, ये नंबर ऑफ डेज आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। तो मैंने इसमें दिया हुआ नेवर, मेरे को ये फाइल्स कभी भी डिलीट नहीं करनी है। तो इस तरह से दोस्तों ये सारी सेटिंग भी आप यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे आप आएंगे, इसके बाद कर देंगे क्लीन नाउ. अभी आपकी फाइल जो है यहाँ पर क्लीन होनी शुरू हो चुकी है, ये फाइल्स क्लीन हो रही है अभी। तो इस यूटिलिटी को यूज करके भी आप अपनी जो ड्राइव है वहां से भी फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों हमारे लैपटॉप के अंदर कुछ visualeffects भी होते हैं। जो विजुअल इफेक्ट जब लैपटॉप यूज करता है उसके अंदर भी वो मेमोरी को कंज्यूम करता है। तो आप उन visualeffects को डिसेबल करके भी अपने लैपटॉप की स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे सर्च पे जाएंगे, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, आपको सिस्टम की प्रॉपर्टी पे जाना है। उसके लिए कमांड है sysdm.cpl, इसको आप प्रेस करिए और जैसे आप प्रेस करेंगे आपके सामने एक मेनू खुल के आएगा। इसके अंदर आप जाएंगे एडवांस के अंदर। एडवांस के अंदर आप देखेंगे ये परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस में आप जाएंगे सेटिंग के अंदर। दोस्तों जैसे आप इस सेटिंग में जाएंगे आप देखेंगे आपके सामने नीचे ये चार एडजस्टमेंट्स आ रही है जहां पे आपको क्लिक करना है। इसमें जो डिफॉल्ट होता है वो कंप्यूटर में लिखा होता है let's window choose what's best for my computer. इसके अंदर जो विंडो है वो अपने आप सेलेक्ट करेगी कि उसके लिए कौन सा बेस्ट है। उसके बाद सेकंड होता है एडजस्ट फॉर बेस्ट अपीयरेंस, फिर है एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस, फिर है कस्टम। तो इसके अंदर आप देखेंगे कि अगर आप इसको करते हैं एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस, तो इसके अंदर आप क्लिक करने के बाद इसमें से आपको जो एक्टिव करना है या डीएक्टिव करना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे सपोज मेरे को ये एनिमेशन नहीं चाहिए, इसको आप यहाँ पे क्लिक करिए, ये सेलेक्ट हो जाएगा और ये एनिमेट डिसेबल हो जाएगा। तो इस तरह से आप जाके अपने लैपटॉप के हिसाब से यहाँ से इसको एक्टिव और डीएक्टिव कर सकते हैं। तो अभी हम इसको कंप्यूटर को विंडोज के ऊपर ही रहने देते हैं कि ये विंडो अपने आप डिसाइड करेगा कि इस कंप्यूटर के लिए कौन सा एनिमेशन या विजुअल इफेक्ट ठीक है। तो इस तरह से आप अपने कंप्यूटर की स्पीड को एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों जो पुराने कंप्यूटर होते हैं उसके अंदर मेमोरी कम होती है तो उसके अंदर तो आप इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन जो आजकल के कंप्यूटर आ रहे हैं उसके अंदर जो मेमोरी है वो ज़्यादा होती है, तो उसके अंदर आप इसको प्लस माइनस कर सकते हैं। अगर आपको एक्टिव करना तो आप इसको एक्टिव कर सकते हैं। तो ये आप अपने लैपटॉप और अपने कंप्यूटर की स्पेसिफिकेशन कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से इसको आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसको यूज़ करने से आपकी सिस्टम की स्पीड के ऊपर फर्क जरूर पड़ेगा। तो इस ट्रिक को भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जब आप कभी कंप्यूटर पे काम कर रहे होते हैं तो काम करते करते आपके पास कंपनी की तरफ से नोटिफिकेशन आते हैं, उसमें आपको वो टिप्स देता है, ट्रिक्स देता है कि आप इसको ऐसे कर लो ये ठीक हो जाएगा। लेकिन दोस्तों जब वो ट्रिक्स और टिप्स आपको डिस्प्ले करती हैं उसके अंदर भी वो आपकी मेमोरी को यूज करता है और आपके लैपटॉप की स्पीड स्लो होती है। आप क्या करते हैं, जैसी वो ट्रिक और टिप्स शो करता है आप उसको क्लोज कर देते हैं, लेकिन वो मेमोरी को कंज्यूम कर रहा होता है। तो आप उसको ऑफ भी कर सकते हैं ताकि आपके सिस्टम की स्पीड स्लो ना हो, फास्ट हो जाए। तो उसको आप कैसे करेंगे, उसके लिए दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पे जाना है। स्टार्ट बटन में आप सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग के अंदर आप यहाँ पर सिस्टम में जाएंगे और जैसे आप सिस्टम में जाएंगे आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर नजर आएगा नोटिफिकेशन। ये देखिए नोटिफिकेशन एंड एक्शंस, इसको आप क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशंस को ऑफ कर दिया। अगर इसको आप ऑन कर देते हैं तो आपके सामने ये सारे नोटिफिकेशन का मेनू आ जाएगा, जितने भी नोटिफिकेशन है ये देखिए। तो दोस्तों इस तरह से आप इसको ऑन और ऑफ यहाँ से करके अपने नोटिफिकेशन को स्टॉप कर सकते हैं। तो इसके करने से भी आपको जो लैपटॉप की स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी। और दोस्तों अगर इसको आप ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद आप चाहते हैं कि मेरे को कुछ नोटिफिकेशन डिस्प्ले हो, सारे ना ऑफ हो, जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होते हैं जैसे डेल कंपनी की तरफ से आते हैं या किसी की तरफ से भी आते हैं, आप चाहते हैं कि वो ऑफ ना हो, तो इसके जैसे आप इसको ऑन करेंगे आप यहाँ पे इस स्विच से मैनुअली भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे आपको गूगल से भी नोटिफिकेशन चाहिए, ऑटो प्ले को नहीं चाहिए तो आप इसको ऑफ कर दीजिए। इसी तरह से आ, आपको और भी आप चेक कर सकते हैं, जैसे फीडअप फीडबैक हब नहीं चाहिए आपको, इसको ऑफ ऑफ कर दीजिए इस तरह से। और आपको डेस्क डेल कस्टमर कनेक्ट भी नहीं चाहिए आपको, इसको ऑफ कर दीजिए। आपको ड्रॉपबॉक्स प्रमोशन भी नहीं चाहिए, इसको ऑफ कर दीजिए। स्काइप भी नहीं चाहिए, इसको ऑफ कर दीजिए। और इस तरह से आपको जो भी इसको ऑन ऑफ करना है आप यहाँ से इसको इजीली कर सकते हैं। और जिसको आप ऑफ कर देंगे वो नोटिफिकेशन आपके पास लैपटॉप पे नहीं आएगा। तो इस यूटिलिटी से भी आप अपने लैपटॉप की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों windows 10 के अंदर कलर्स के अंदर ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट आता है। उस ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट को आप यूज अगर करते हैं तो आपके जो कंप्यूटर की जो मेमोरी है वो ज़्यादा कंज्यूम होती है। अगर आप उस ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट को ऑफ कर देते हैं तो आपकी कंप्यूटर की जो स्पीड है वो फास्ट हो सकती है। तो आप उसको कैसे ऑफ करेंगे, उसके लिए आपको स्टार्ट बटन में जाना पड़ेगा। स्टार्ट बटन में जाने के बाद आप सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद आपको पर्सनलाइजेशन में जाना पड़ेगा।
यहाँ पे आप देखेंगे कलर्स मेनू में आपको कलर्स की ऑप्शन नजर आ रही है, इसको आप सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने कलर्स की ऑप्शन आ रही है। आप देख रहे हैं ये जो मेनू है, ये वाला, ये जो ग्रे कलर है, इसके अंदर देखिए बीच में कुछ डॉट्स है, डिजाइन है, ये ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट है, ये आपको नजर आ रहा होगा। अब आप इस ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट को अगर आप ऑफ कर देते हैं, ये देखिए ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट, इसको अगर आप ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पे ये जो आप ग्रे कलर में देख रहे हैं ये बिल्कुल खत्म हो जाएगा इफेक्ट। इसको मैं ऑफ करके दिखाता हूँ। ये देखिए जैसे हमने इसको ऑफ किया ये ग्रे कलर हो गया, यहाँ आप देख रहे हैं। अब इसको मैं ऑन करता हूँ, ये देखिए ऑन करते ही यहाँ पे इफेक्ट आ गया। तो ये ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट होता है, ये पूरे लैपटॉप पे पूरी विंडो में यूज होता है, कहीं ना कहीं इसका यूज होता रहता है। तो अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं, ऑफ करने से आपके जो लैपटॉप है वो कम मेमोरी को कंज्यूम करता है। तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जिसको आप ऑन ऑफ करके अपने लैपटॉप की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों विंडो के अंदर एक फीचर होता है सर्च का, विंडो सर्च। जब भी आप विंडो में किसी चीज को सर्च करना चाहते हैं वहां पे टाइप करते हैं और आपके सामने सर्च किया हुआ टॉपिक आपके सामने डिस्प्ले हो जाता है। दोस्तों ये डिस्प्ले तो होता है लेकिन इसके पीछे ये भी मेमोरी को कंज्यूम करता है। अगर आप इस फीचर को ऑफ कर देते हैं तो वो सर्च नहीं करेगा और आपके लैपटॉप की जो स्पीड है वो फास्ट हो सकती है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, विंडो की के साथ आर को प्रेस करिए, रन कमांड आ जाएगी। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा सर्विस डॉट एम एस सी, इसको आप ओके करिए। ओके करने के बाद ये मेनू जो आपके सामने आएगा, यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, Windows Search मिलेगा आपको। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आइए, यहाँ आपको Windows Search की ऑप्शन नजर आएगी। ये देखिए ये है, इसको आप डबल क्लिक करिए। जैसे आप इसको डबल क्लिक करेंगे आपके सामने ये मेनू खुल के आएगा। इसके अंदर आप देख रहे हैं ये जो लिखा हुआ स्टार्टअप टाइप, यहाँ इस समय जो डिफॉल्ट है वो है ऑटोमेटिक डिलेड स्टार्ट। इसको आप प्रेस करिए और यहाँ पे आपको ये ऑप्शन नजर आएंगे मैनुअल, डिसेबल, ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक डिलेड स्टार्ट। तो इसको आप यहाँ पे जाके डिसेबल कर सकते हैं। तो जैसे आप इसको डिसेबल करेंगे जो Windows Search है वो आपका डिसेबल हो जाएगा और आपके लैपटॉप की स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी और इसको आप यहाँ से ओके कर सकते हैं। तो ये यूटिलिटी के थ्रू भी आप अपने लैपटॉप की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों ये छोटी-छोटी यूटिलिटी है, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपकी जो लैपटॉप की परफॉर्मेंस है उसके ऊपर जरूर इफेक्ट पड़ता है इनका। दोस्तों आपको मैंने विंडो की स्पीड बढ़ाने के लिए कई यूटिलिटी बताई है, इसमें से आपके जो भी यूटिलिटी आपको अच्छी लगे आप उसको अपने लैपटॉप में यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है और इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे आप डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दीजिए, मैं आपको उसका आंसर दूंगा। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा इसको शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।